होगा, ये बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा देखना। और हमारे साथ हमारे संवाददाता भी इस वक्त जुड़ गए हैं, कुलदीप हमारे साथ जुड़ गए हैं और मुदित भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कुलदीप का मैं रुख करना चाहूंगी। कुलदीप, किस तरह की हलचल है अगर ग्राउंड पर देखा जाए, क्योंकि आज चुनाव की तारीखों का ऐलान होने वाला है, क्या स्थिति है, क्या माहौल है वहां पर?
देखिए, अब से कुछ ही देर बाद या कुछ घंटों के बाद में आचार संहिता लग जाएगी।
हम्म।
विधानसभा चुनाव के कुछ ही महीनों के बाद में ये चुनाव होने जा रहे हैं, तो ऐसे में यहाँ पर लोगों में काफी उत्साह देखा जा रहा है।
हम्म।
हालांकि अगर चुनावों की बात करें तो Sri Ganganagar लोकसभा क्षेत्र के अंदर आठ विधानसभाएं आती हैं और विधानसभा चुनाव परिणाम की बात करें तो उसमें जो कांग्रेस का प्रदर्शन वो काफी अच्छा रहा था, भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन ज्यादा अच्छा नहीं रहता, लेकिन क्योंकि ये लोकसभा चुनाव है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने हुए Rajasthan में तीन महीने हो चुके हैं, ऐसे में जी
हम्म। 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 जी जी, वहां पर आपके साथ कुछ लोग भी मौजूद हैं कुलदीप, अगर उनसे आप बात करने की कोशिश करें, क्या मुद्दे हैं, क्या उम्मीद है कि इस बार क्या लगता है किसको वोट करेंगे, क्या चाहते हैं?
जी बिल्कुल आ, हमारे साथ जी बिल्कुल आ, हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। आपसे जानना चाहूंगा सबसे पहले, आज आचार संहिता लग जाएगी लोकसभा चुनावों को लेके, किस तरह की राय रहने वाली है आगे, क्या लगता है आपको क्या होगा?
बहुत बढ़िया कुलदीप जी, बहुत आपका स्वागत है, आपको धन्यवाद, आपने हमें मान इतना टाइम दिया। मैं ये कह रहा था अभी जो आचार संहिता लग रही है वो तीन बजे लग जाएगी, लेकिन बार फिर मोदी सरकार तीसरी बार रिपीट होने जा रही है, क्योंकि जो सेंटर में मोदी सरकार ने जो काम किए हैं पिछले दस सालों में, वो सब बच्चे बच्चे की जुबान पे हैं। उन्होंने हर वर्ग में काम किया, किसान, मजदूर, हर वर्ग के लिए उन्होंने काम किया है। तो जब गंगानगर की बात आती है तो गंगानगर में तो लगातार पिछली दो योजनाओं में एमपी वो बीजेपी का रह रहा है, और अब की बार तीसरी बार भी मोदी सरकार और यहाँ गंगानगर से भी हमारा एमपी जो भी होगा वो बीजेपी का जीतेगा।
आपसे जानना चाहूंगा, किसान आंदोलन एक बार फिर शुरू हो चुका है, गंगानगर जो जिला है एग्रीकल्चर बेस्ड है, तो क्या इसका असर पड़ेगा?
बिल्कुल भी असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये जो किसानी आंदोलन चल रहा है वो ज़्यादा पंजाब में चल रहा है। हमारे जो गंगानगर का बात करें, गंगानगर क्षेत्र की, तो यहाँ का किसान जो है वो किसी तरह से इसमें वो किसानी आंदोलन में वो नहीं जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे अभी बात करें बीजेपी सरकार की तो तीन महीनों के अंदर इन्होंने जो वादे किए थे, जो मोदी जी की गारंटी थी, वो सारी पूरी हो रही है।
हम्म।
कल ही आपने देखा हमारे Rajasthan का डीजल और पेट्रोल कम हो गया, सेंटर ने भी दो रुपये डीजल कम कर दिया।
हम्म।
और दूसरी बात पानी की करें तो पानी की जैसे अभी बंदी आनी थी तो लगभग वो बंदी निरस्त कर दी गई है।
हम्म।
सेंटर से भी वो कल एक नोटिस जारी हुआ है कि बंदी नहीं आएगी। तो किसानों को हर तरह का लाभ मिल रहा है, तो किसान क्यों जाएंगे उस आंदोलन में?
हम्म।
तो कोई असर नहीं पड़ने वाला। लोकसभा में हमारा पिछली बार जो एमपी चार लाख वोट से जीता था, हम तो इस बार मान के चल रहे हैं कि वो छह लाख प्लस जीतेगा जी।
जो राम मंदिर लोकार्पण हो, नागरिकता संशोधन अधिनियम हो, या जो केंद्र मोदी सरकार द्वारा और भी कई योजनाएं जो इंप्लीमेंट की गई है पिछले, उन, उनका असर देखने को मिलेगा?
जी।
बिल्कुल पूरा लाभ मिलेगा सर इसका, हाँ। सब सब कुछ सब कुछ मिलेगा जी।
जी।
दूसरा ये जो मोदी जी की जो गारंटी चल रही है किसान सम्मान निधि, जो खातों में दो दो हजार रुपये आता है, और इस अभी पीछे अभी किस्त आई है किसानों को, इसका भी लाभ मिला है।
हाँ। ठीक है जी जी कुलदीप।
सिलेंडर।